हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत amazing है। आज ही इस ऐप की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ईजी टू यूज़ है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप बहुत सारी एप्लीकेशन को एक साथ कंबाइन करके, यानी कि यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं कौन-कौन सी एप्लीकेशन आपको सेलेक्ट करनी है जिनका मैसेज आपको रिकवर करना है। एज इन व्हाट्सएप पे, अ, मैसेज डिलीट करने का ऑप्शन आता है, कोई आपको मैसेज भेजता है और उस मैसेज को डिलीट कर देता है, तो ये एप्लीकेशन इसीलिए बनाई गई है उस मैसेज को अगर आप रिकवर कर सकें। व्हाट्सएप के अलावा इंस्टाग्राम पे भी ये मैसेज आ चुका है, तो ये भी आप रिकवर कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इन ये ऐप काम कैसे करती है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इन ऐप का क्या क्या होता है, जितनी भी नोटिफिकेशन आती हैं उन नोटिफिकेशन को ये कैप्चर करते हैं। अब दोस्तों कोई भी आपको मैसेज भेजेगा तो नोटिफिकेशन आएगी, नोटिफिकेशन कैप्चर होकर यहाँ पे सेव हो जाएगी। ओके दोस्तों, जैसे कि व्हाट्सएप का ऑप्शन है, फेसबुक का ऑप्शन है, इंस्टाग्राम का ऑप्शन है। ओके दोस्तों, सारी चीज़ें यहाँ पे कैप्चर हो जाएंगी। अब वो सामने वाला बंदा अगर वो चीज़ डिलीट भी कर देगा तो यहाँ पे तो वो सेव हो चुकी है, वो सिर्फ व्हाट्सएप से डिलीट कर सकता है, इस एप्लीकेशन से नहीं। तो ये इस ऐप का प्लस पॉइंट है। सिर्फ मैसेज ही नहीं, अगर कोई इमेज फाइल या फिर जो भी वो डिलीट करते हैं वो यहाँ पे कैप्चर हो जाएगी। ओके दोस्तों, तो अच्छी ऐप है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, ईजी टू यूज़ है, इसमें कोई, अ, दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको परमिशन देनी होती है स्टार्टिंग में, उसके लिए भी आपको कोई मेहनत नहीं करनी होती, ये खुद आपको रीडायरेक्ट कर देते हैं उस परमिशन पे जो आपको देनी होती है। ओके दोस्तों, इसके अलावा मैसेज और ऑडियो वगैरह जो भी आप डिलीट किया है सामने वाले ना, वो सब रिकवर हो जाता है। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा इस एप्लीकेशन को, अच्छी एप्लीकेशन है। यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर कोई सेलेक्ट करना चाहें कौन-कौन सी एप्लीकेशंस को आप ये अथॉरिटी देना चाहते हैं जिनका मैसेज रिकवर करना चाहते हैं। ओके दोस्तों, तो अच्छी ऐप है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।